विद्यार्थियों, पॉइंट हरियाणवी में आपका स्वागत है। आज से हम शुरू कर रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं का जो काव्य भाग है वो। इसकी जो पहली कविता है वो है कबीर वाणी, यानी हम एक एक करी जाना संतो देखत जग बोराना। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं कबीर जी का जीवन परिचय। कबीर का जन्म संत कवियों में सर्वोपरि है। इनके जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किंवदंतियाँ प्रचलित हैं। किंवदंतियाँ होती हैं भाई जो केवल जुबानी बातें याद होती हैं, कहानियाँ जो लोग मन गढ़ंत बातें बताते हैं, जो जिनको किताबों में फिर लिख दिया गया है। इनका जन्म है वो तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वाराणसी यानी उत्तर प्रदेश में लहरतारा नामक स्थान पर हुआ है। और कबीर दास ने स्वयं को काशी का जुलाहा कहा है, काशी का जुलाहा कहा है। इसके इनके विधिवत साक्षात्कार होने का कोई प्रमाण नहीं मिलता है, यानी इनके जन्म का ठीक ठीक हमें पता नहीं है। ये स्वयं कहते हैं कि शशि कागद छु छुयो नहीं कलम गही नहीं हाथ, यानी इनका जो है ना साक्षर होने का भी कोई प्रमाण नहीं है, क्योंकि कहते हैं ना ही तो कभी हमने कागज़ छुआ है और ना ही हमारे हाथों में कभी कलम आई है। तो इसका मतलब कबीर है वो पढ़े लिखे भी नहीं थे। इन्होंने देश अटन और सत्संग से ज्ञान प्राप्त किया। देश अटन होता है विदेशों में भ्रमण किया और जगह जगह पे भ्रमण किया और उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया। किताबी ज्ञान के स्थान पर आंखों देखे सत्य और अनुभव को प्रमुखता दी। तो इसमें कहता है कि आंखन देखी तू कहता कागज की लिखी, यानी वो दुनिया वालों को कहता है कि दुनिया के लोगों तुम कागज़ पर लिखी हुई बातों पर विश्वास करते हो, लेकिन मैं तो आंखों देखी बातों पर विश्वास करता हूँ। इनका जो देहावसान है, इनकी मृत्यु है वो पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी में बस्ती के निकट मगहर में हुई थी। साहित्यिक परिचय। कबीरदास जी भक्तिकाल की निर्गुण काव्य धारा के ज्ञान श्री शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं।
इन पर नाथों, सिद्ध और सूफी संतों की बातों का प्रभाव है। वे कर्मकांड और वेद विचार के विरोधी थे तथा जाति भेद वर्णन, जाति भेद, वर्ण भेद, वर्ण मतलब संप्रदाय, विभिन्न प्रकार के संप्रदाय, भेद के स्थान पर प्रेम, सद्भाव और समानता का समर्थन करते हैं। कबीर घुमक्कड़ थे। घुमक्कड़ का यानी एक स्थान पे दूसरे स्थान पर घूमने वाले, इसलिए इनकी भाषा में उत्तर भारत की अनेक बोलियां, बोलियों के शब्द हैं वो पाए जाते हैं। अपनी बात को साफ एवं दो टूक शब्दों में प्रभाव डाले शाली ढंग से कहने की भी इनमें अहमियत है। बन पड़ा तो सीधे सीधे, नहीं तो दरेरा देकर, यानी कि बात को सीधे ढंग से समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो उसको प्रसंगों के माध्यम से। तो ये पहला जो पद है ना, पहले पद में कबीर ने परमात्मा को सृष्टि के कण कण में देखा है, ज्योति रूप में स्वीकारा है तथा उनकी व्याप्ति चर अचर, चर अचर होता है चर अचर, सजीव और निर्जीव संसार में दिखाई है। इसी व्याप्ति को अद्वैत सत्ता के रूप में देखते हुए विभिन्न उदाहरणों के द्वारा रचनात्मक अभिव्यक्ति दी है। कबीरदास ने आत्मा और परमात्मा को एक रूप देखा है, एक ही रूप देखा है। संसार के लोग ज्ञानवश उन्हें अलग अलग मानते हैं। कवि पानी, पवन, प्रकाश आदि के उदाहरण देकर उन्हें एक जैसा बताता है। बाढ़ी लकड़ी को काटता है, बाढ़ी मतलब बढ़ई जो लकड़ी को काटता है, परंतु आग को कोई नहीं काट सकता। परमात्मा सभी के हृदय में विद्यमान है, माया के कारण इसमें कोई अंतर दिखाई नहीं देता। दूसरा जो पद है, इस पद में कबीर ने बाह्य आडंबरों पर चोट करते हुए अधिकतर लोगों लोग अपने भीतर की ताकत को न पहचान कर अनजाने में अवास्तविक संसार से रिश्ता बना बैठते हैं और वे वास्तविक संसार से बेखबर रहते हैं। कवि के अनुसार यह संसार पागल हो गया है। यहाँ सच कहने वाले का विरोध तथा झूठ पर विश्वास किया जाता है। हिंदू और मुसलमान राम और रहीम के नाम पर लड़ रहे हैं, जबकि दोनों ही ईश्वर का मर्म नहीं जानते हैं। दोनों बाह्य आडंबरों में उलझे हुए हैं। नियम, धर्म, टोपी, माला, छाप, छापा, तिलक, पीर, ओलिया, पत्थर पूजने वाले और कुरान की व्याख्या करने वाले खोखले गुरु शिष्यों को आडंबर बता करके उनकी निंदा करते हैं। तो आइए इस दोहरे दोहे का जो है ना पहले सरलार्थ करने से पहले हम इसमें आए मुख्य मुख्य जो शब्दार्थ हैं, कठिन शब्द हैं, उनको देखते हैं। विद्यार्थियों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा लें और कमेंट और शेयर करें। यदि आपको मेरे द्वारा पढ़ाया गया अच्छा लगता है, समझ में आता है, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय प्रकट कर सकते हैं। तो आप बने रहिए Education Point Haryanvi पर जयपाल शास्त्री के साथ। तो आइए देखते हैं। एक परमात्मा एक, दो ही दो, तीन ही उनको दो जग नरक, ये दो जख है, दो जग नरक, नाहिन नहीं एक ही एक, पवन हवा ज्योति प्रकाश, अ, समाना व्याप्त, समाना मतलब व्याप्त, खाक मिट्टी गढ़े रचे हुए हैं, भांडे बर्तन कोहरा कुम्हार, कोहारा कुम्हार, शाना एक <clears throat> साथ मिलकर के, बाढ़ी बढ़ई काष्ठ लकड़ी अग्नि आग घटी घड़ा हृदय अंतर अंतरी, अ, घटी माने घड़ा भी होता है भाई, हृदय भी होता है, अंतरी होता है भीतर यानी अंदर, और व्यापक माने विस्तृत, धरे रखे स्वरूपई स्वरूप सोई वही, जगत संसारा लुभाना मोहित करना, नर मनुष्य गर्भाना गर्भित होना, निर्भय माने निडर या भयस, अ, भय भया हुआ, और दीवाना मतलब वैरागी। तो आइए सबसे पहले हम पहले पद्यांश की व्याख्या करते हैं। तो प्रस्तुत अव-, अवतरण हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग एक की, अ, कविता कबीर वाणी से लिया गया है और इसके जो रचयिता हैं, कृतिकार हैं, कबीर जी हैं। कबीर जी ने जो लोग धर्म या के चक्कर में फंस करके पाखंडों में लीन हो जाते हैं, तो ऐसे लोगों को समझाते हुए राम और रहीम का जो अर्थ इन्होंने समझाया है। तो यहाँ कवि कहते हैं, हम तो एक करी जाना, ये एक नय है वो गलत छपा हुआ भाई, एक करी जाना कि हमने तो इस संसार में राम और रहीम को एक करके जान लिया है। और कहने का भाव यह कि भगवान राम और रहीम अल्लाह सब दोनों एक ही हैं। दो ही कहें तिन्ही को दो जग, जिन नाहिन पहचाना। भाई जो कहता कि जो लोग राम और रहीम को दो कहते हैं वे लोग नरक के अधिकारी हैं, क्योंकि उन्होंने जिन नाहिन पहचाना, जिन लोगों ने राम और रहीम की पहचान नहीं की वो नरक के भागी हैं। जैसे बड़ी काष्ठ ही काटे अग्नि न कोई। कहता है <clears throat> जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, कि जो है बाढ़ई होता है भाई, जो लकड़ियां काटने वाला का जो काम करने वाला होता है बढ़ई, बढ़ई लकड़ियों को ही काटता है। अग्नि न काटे कोई, आग को कोई नहीं काट सकता, यानी लकड़ी को तो बढ़ई काट सकता है लेकिन अग्नि को कोई काट नहीं सकता। सब घटी अंतरी तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई। तो यहाँ कबीर कहता है कि वह सबके अंतर मन में व्यापत है। तू ही का अर्थ उस भगवान से है कि हे प्रभु, तुम ही सभी लोगों के हृदय में समाहित हो और तुम्हारा जो रूप है वो हर एक के हृदय में समाया हुआ है। जो तुम्हें नहीं समझ पाता है वह मूर्ख है। क्योंकि यहाँ कवि का कहने का जो भाव है वो ये है कि कवि कहना चाहता है कि संसार के लोग हैं वो धर्म कर्म कर्म कांड में फंस करके आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, उन्हें प्रभु की सत्ता से कोई मतलब नहीं होता है। माया देख के जग लुभाना, ये दो ये पंक्तियां हैं। नीचे है माया देख के जगत लुभाना, कह रे नर गरबाना। कि माया देख के, धन दौलत को देख करके लोग लुभावे लाभान्वित यानी कि लालच में ललचा जाते हैं। काहे रे नर गरबाना, तो कहता कि ए दुनिया के लोगों, तुम्हें माया पर गर्व नहीं करना चाहिए। निर्भय भया कछु नहीं व्यापे, कह कबीर दीवाना। कबीर दास जी कहते हैं कि हमें निर्भय रहकर के ही उस प्रभु की वंदना करनी चाहिए। व्यापे, फिर हमें किसी तरह का कोई भय नहीं होता है। यदि हम निर्भय होकर के प्रभु भक्ति करते हैं तो हमें किसी प्रकार का कोई भय नहीं होता है। तो आइए देखते हैं इस कविता में कवि ने जो मुख्य मुख्य चीजें बताई हैं। तो कबीर ने आत्मा और परमात्मा को एक बताया है। उन्होंने माया मोह वो गर्व गर्व की व्यर्थता पर प्रकाश डाला है। एक एक में यमक अलंकार है, खाक और कुहारा में रूपा अतिशयोक्ति का अलंकार है, अलंकार का प्रयोग किया गया है। और अनुप्रास की जो छटा है वो द्रष्टव्य है। सदुकड़ी भाषा है। सदुकड़ी भाषा का मतलब विभिन्न भाषाओं का मेल जो है इसमें, और उदाहरण दे करके बताया है, तो इसलिए उदाहरण अलंकार भी इसमें है। और पद में गयता एवं संगीतात्मकता भी है, यानी इनके पदों को गाया भी जा सकता है, यानी संगीतात्मकता का पुट है उसमें विद्यमान है। आइए देखते हैं इसमें अब जो मुख्य मुख्य प्रश्न है। कबीरदास ने परमात्मा के विषय में आ, क्या कहा है, क्या कहते हैं? कबीरदास जी कहते हैं कि परमात्मा एक है, वह हर एक प्राणी के हृदय में समाया है, भले ही आ, उसने आ, कोई भी रूप धारण किया हो। भ्रमित लोगों को कवि क्या कवि ने क्या टिप्पणी की है भाई? तो भ्रमित जो लोग आत्मा और परमात्मा से को अलग अलग मानते हैं वे भ्रमित हैं और ईश्वर को नहीं पहचान पाए हैं, उन्हें नरक की प्राप्ति होगी। <clears throat> आगे है अगला प्रश्न, संसार नश्वर है परंतु आत्मा अमर है, स्पष्ट कीजिए। कबीर का कहना है कि जिस प्रकार लकड़ी को काटा जा सकता है परंतु उसके अंदर की अग्नि को नहीं काटा जा सकता, उसी प्रकार शरीर नष्ट हो जाता है परंतु आत्मा अजर है, अमर है, उसे समाप्त नहीं किया जा सकता। अगला प्रश्न है, कबीर ने किन उदाहरणों द्वारा सिद्ध किया है कि जग में एक सत्ता है? कबीर ने जना की, यानी कि कबीर ने जाना कि सत्ता एक होने यानी ईश्वर एक है, और एक के समर्थन में कई उदाहरण दिए हैं। वे कहते हैं कि संसार में एक जैसी पवन, एक जैसा पानी बहता है, एक प्राणी में एक जैसी ज्योति समाई हुई है, सभी बर्तन एक ही मिट्टी से बनाए हुए हैं, भले उनका स्वरूप अलग हो। आइए बढ़ते हैं अगले पद्य की तरफ। जग संसार बोराना पागल होना, साथ साथ यानी साथ सच, मारन मारने, धावे दौड़े, पतियाना, झूठे विश्वास, नेमी नियमों का पालन करने वाले, धर्मी धर्म का पालन करने वाला, प्राप्त प्रातः, ये प्रातः भाई प्राप्त नहीं, प्रातः सुबह, पत्थरों की मूर्ति, स्नाना माने स्नान करना, आत्म संयम, आत्म <clears throat> यानी कि स्वयं, पखान ही पत्थरों को, पत्थरों की मूर्तियों को, पीर औलिया माने धर्मगुरु, संत ज्ञानी, कितेब माने ग्रंथ, मुरीद माने शिष्य, तदबीर माने उपाय, ढिम्ब धरी घमंड करके, गुमाना माने घमंड, पाथर पत्थर, पहिरे पहने, छाप तिलक, अनु अनुमाना माथे पर तिलक व छापा लगाया हुआ, साक्षी दोहा या साक्षी शब्द ही वह मंत्र जो गुरु शिष्य को दीक्षा के अवसर पर देता है। पद गावत गाते हैं, आत्म खबरी आत्म आत्मा का ज्ञान या आत्मज्ञान, मोही मुझे तुर्क मुसलमान, दो दोनों को लरी लरी लड़ना, मुए मरना, मरम रहस्य काहू किसी ने, मंत्र यानी गुप्त वाक्य बताना, महिमा उच्चता, शिष्य या शिष्य शीस शिष्य, बूढ़े यानी कि डूबे हुए, अंतकाल अंतिम समय, मरम संदेह, केतिक कहीं कहाँ तक कहूँ, सहजे सहज रूप में, समाना माने समान होना।
<clears throat> तो आइए अब बढ़ते हैं अगले पद्यांश की तरफ। संतो देखत जग बोराना, कबीरदास जी कहते हैं कि हे संतो, संसार के लोगों, यहाँ संतो शब्द जो है वो संसार के लोगों के लिए कवि ने प्रयुक्त किया है। संसार के लोग लोगों देखो, साच कही तो मारण धावे, ये है ना धारवे गलत छपा हुआ भाई, धावे यानी सत्य बोलने वाले को मारने लगते हैं। झूठे जग पतियाना, कि लोग झूठे आडंबरों पर विश्वास करते हैं। नेमी धर्मी देखा, कि नियम पर चलने वाले लोगों को देखा। प्रातः करे स्नाना, जो सुबह उठ करके स्नान स्नान करते हैं। आत्म मारी पाखन ही पूजे, यानी कि सुबह पलाथी जो ना मार करके, यानी कि पूजा पाठ पर बैठ करके प्रभु की भक्ति करते हैं। उनमें कुछ नहीं ज्ञाना, जिनमें कोई ज्ञान नहीं है, यानी जिन लोगों को प्रभु सत्ता के बारे में बिल्कुल ज्ञान नहीं है, वह सुबह स्नान करते हैं और पूजा के लिए बैठ जाते हैं। बहुतक देखा पीर ओलिया, पढ़े किताब कुराना, कि ऐसे बहुत से पीर पैगंबरों को, धर्मगुरुओं को देखा है जो पढ़े किताब कुराना, जो बड़ी बड़ी पुस्तकें पढ़ते हैं और कुरान पढ़ते हैं। कै मुरीद ततबीर बतावे, और वे अपने चाहने वालों को जो है ना नए नए उपाय बताते हैं। उनमें उन्हें जो ज्ञाना, जबकि उन्हें खुद कोई ज्ञान नहीं है। आसन मारी ढिम्ब धरी, यानी आसन लगा करके ढिम्ब धरी बैठ जाते हैं। मन में बहुत गुमाना, और उनके मन में बहुत ही दर्प या घमंड भरा हुआ होता है। तो यहाँ कबीरदास जी ने निर्भय होकर के धर्म के नाम पर पाखंड करने वाले लोगों को फटकार लगाई है। अभी कहता कि पीपर पाथर पूजन लागे तीर्थ गर्व भुलाना। पीपर पाथर, पीपल को और पत्थर को, यानी पीपल और पत्थर की पूजा करने लगे हैं। तीर्थ गर्व भुलाना, और तीर्थों को घमंडी होकर, घमंड में आकर के, गर्वित होकर के उन्होंने तीर्थों को भुला दिया है। आगे कहता है टोपी पहरे माला, टोपी पहरे माला पहरे, जो धार्मिक गुरु होते हैं, धर्म गुरु होते हैं, वो अपने आप को बहुत बड़ा जो पंडित या धर्मगुरु साबित करने के लिए बड़ी सी टोपी पहनते हैं और एक माला पहन लेते हैं और माथे पर एक तिलक लगा लेते हैं। साखी शब्द गावत भूले आत्म खबरी न जाना, जो सारा दिन साखियाँ और शब्द गाते रहते हैं और आत्मज्ञान न जाना, अरे आत्म खबर न जाना, उन्हें अपने बारे में कोई ज्ञात नहीं है, यानी अपने बारे में वे कुछ नहीं जानते। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, कि हिंदू कहता है कि मुझे तो राम प्यारा है, और तुर्क कहे रहीमाना, और मुसलमान कहता है कि मुझे खुदा प्यारा है, अल्लाह प्यारा है। आपस में दो लरी लरी मुए, यानी आपस में दोनों लड़ लड़ के मर रहे हैं। मरम ने कोहू जाना, ये मम की जगह मरम है भाई, मरम कोहू न जाना, लेकिन असली रहस्य को कोई नहीं जानता है। घर घर मंत्र देत फिरत, जो लोग घर घर जा कर के नाम देते हैं, मंत्र देते हुए फिरते हैं, महिमा के अभिमाना, अपनी, अपने गर्व से गर्वित होकर के, अभिमानी होकर के जो लोगों को मंत्र देते हुए फिरते हैं, असल में उन्हें कोई ज्ञान नहीं है। गुरु के सहित सिखे सब बूढ़े, यानी गुरु सहित, गुरु और शिष्य सभी डूब गए, बूढ़े मतलब डूब गए। अंत काल पछताना, और अंत समय में उन्हें सिवाय पश्चाताप के और कुछ हाथ नहीं लगेगा। कहते कबीर सुनो भाई साधो, सब ब्रह्म भुलाना। मरम है ये सब मरम भुलाना। कबीरदास जी कहते हैं कि ऐ संतो सुनो, दुनिया के लोगों सुनो, सब मरम भुलाना। सभी लोग वास्तविक अर्थ को भूल गए हैं। केतिक कहो कहा नहीं माने, सहज सहज सम्माना। क्योंकि दुनिया के जो लोग हैं ना, कहते कुछ भी कही ना कहा नहीं माने, यानी दुनिया के जो लोग हैं कुछ भी कहना नहीं मानते, सहजे सहज समाना, यानी सहजता से यदि किसी को कुछ समझाया जाए तो वे दुनिया वालों को कहते हैं कि दुनिया वाले मानते नहीं हैं। तो इसलिए कबीर ने हिंदू और मुसलमानों को दोनों को ही लताड़ते हुए कहा था। उन्होंने हिंदुओं को कहा कि ताही पत्थर पूजे तो मैं पूजू पहाड़, ताते चाकी भली पीस खाए संसार। क्या दुनिया के लोगों, हिंदुओं से कहता है कि यदि तुम पत्थर की पूजा करते हो, इससे कोई लाभ होता है तो मैं पहाड़ की पूजा करने लग जाऊं, लेकिन उस पत्थर से तो चक्की भली होती है जो हमें पीस करके खिलाती है। मुसलमानों को उसने फटकारते हुए कहा था कि भाई कंकड़ पत्थर चून के लीनी मस्जिद बनाए तो बनाए, ता चढ़ी मुल्ला बांग दे बहरा हुआ खुदाई। तो उन्होंने कहा कि कंकर पत्थर से बहुत बड़ी सी मस्जिद बना ली जिसके ऊपर अजान दी जाती है और इतना ज़ोर से फट बोला जाता है जैसे भगवान है बहरा हो गया है। तो उन्होंने निर्भय होकर के दोनों धर्मों को फटकार लगाई है। यहाँ देखिए आगे बढ़ते हैं इस पद्य के बारे में। कवि ने धार्मिक आडंबरों की पर करारी चोट की है, उन्होंने पाखंडी धर्मगुरुओं को लताड़ लगाई है और उनकी भाषा वो सदुखड़ी भाषा है, अनुप्रास अलंकार की छटा है वो द्रष्टव्य है इसमें और चित्रात्मक शैली का प्रयोग किया गया है और कबीर का अखड़पन है वो स्पष्ट है, यानी वो किसी से डरते नहीं हैं और पद में गायत्मकता और संगीतमकता का गुण विद्यमान है। तो बने रहिए मेरे साथ विद्यार्थियों, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। कबीर किसे संबोधित करते हैं और क्यों? कबीर दास जी संसार के विवेकी लोगों को संबोधित कर रहे हैं क्योंकि वे संतों को धार्मिक पाखंडों के बारे में बताकर, संतों के धार्मिक पाखंडों के बारे में बताकर भक्ति के सहज मार्ग को बताना चाहते हैं। आगे है, कवि संसार को पागल क्यों कहता है? कवि संसार को पागल इसलिए कहता है, पागल कहने का कारण यह है कि संसार सच्ची बात के कहने वाले को मारने के लिए दौड़ता है तो झूठी बात कहने वाले पर विश्वास कर लेते हैं। अगला है, कवि ने हिंदुओं को किन आडंबर पर चोट की है? हिंदू पत्थर की पूजा करते हैं। कबीर ने हिंदुओं को नित्य स्नान, धार्मिक अनुष्ठान, पीपल पत्थर की पूजा और तिलक छापे आदि की आडंबरों पर करारी चोट की है। उसी तरह मुसलमानों पर भी प्राप्ति के उपाय और टोपी पहनने और पीर की पूजा करने पर उन्होंने करारी चोट की है। अज्ञानी गुरुओं के शिष्य शिष्यों की क्या गति होती है? तो कहता कि यहाँ अज्ञानी जो शिष्य होते हैं, देखिए ये जो पंक्ति है तो मैं दिखाता हूं आपको कि गुरु सहित शिष्य सब बूढ़े अंतकाल पछताना, कि जो गुरु अज्ञानी होते हैं ना वो अपने शिष्य को भी साथ लेकर के डूब जाते हैं और उन्हें अंतकाल में पश्चाताप होता है। तो बने रहिए मेरे साथ Education Point Haryanvi पर। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे कि आपको ये पहला काव्यखंड कैसा लगा। यदि आपको अच्छा लगा तो आप मेरा मनोबल मनोबल बढ़ाइए और आपके अपने Education Point Haryanvi को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइबर मुझे नई ऊर्जा प्रदान करता है। तो आप मेरे साथ बने रहिए ताकि मैं आपका सिलेबस है वो कंप्लीट करवा सकूं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।